ट्वेंटी सिक्स एप स्वैग वाली एंट्री। अब तक आपने पढ़ा, सितारा अपनी पैकिंग करती है त्रिलोक प्लेनेट पर जाने के लिए और डेविल प्रिंस भी त्रिलोक प्लेनेट पर जाने के लिए अपनी तैयारी करता है। सभी एंजल्स और डेविल्स त्रिलोक प्लेनेट पर जाने से पहले वहां के रूल्स के हिसाब से अपनी अपनी शक्तियों को बाहर ही छोड़ देते हैं और फिर कुछ और टेस्ट के बाद उन सभी को त्रिलोक प्लेनेट पर जाने के लिए परमिशन मिलती है। काफ़ी देर बाद सभी अपने अपने हॉस्टल पहुंचते हैं और सफ़र की थकान की वजह से सभी आराम करते हैं। नेक्स्ट मॉर्निंग सितारा स्कूल के लिए रेडी हो रही थी। अब आगे, सितारा अपने स्कूल के पहले दिन होने की वजह से थोड़ी नर्वस हो रही थी, लेकिन नए लोगों से मिले और इस नई जगह को एक्सप्लोर करने के लिए वो एक्साइटेड भी थी। सितारा रेडी होकर अपने स्कूल की ओर बढ़ गई। हॉस्टल से स्कूल की दूरी सिर्फ कुछ मिनटों की ही थी। एंजल स्कूल एक वाइट कलर की एक खूबसूरत इमारत जहां पर बहुत अच्छा और पॉजिटिव वातावरण था। ये स्कूल बहुत बड़ा था, इसमें काफ़ी सारे रूम्स यानी क्लास रूम्स थे। अलग अलग क्लासेस के लिए अलग लैब और ऑडिटोरियम भी थे जहां पर सभी एंजल्स को उनकी पावर्स के हिसाब से ट्रेन किया जाता था। सभी स्टूडेंट्स एंजल्स को यहाँ के सभी नियम रूल्स मानने पड़ते थे। सितारा की एंजल स्कूल में एंट्री। सितारा हॉस्टल से कुछ ही मिनटों में स्कूल तक आ पहुंची और फिर वो स्कूल के गेट के बाहर खड़ी हो गई। उसने अपनी नजरें उठाकर एक बार स्कूल को देखा। उस स्कूल को देख उसे एक अलग ही सुकून मिल रहा था। फिर सितारा ने अपने मन में सोचा, नियति ने मुझे एक एंजल बनाया है, इसकी सिर्फ एक ही वजह है कि मैं एक अच्छी एंजल बनकर सभी की मदद कर सकती हूँ। मुझे यहाँ अपनी असलियत छुपानी होगी और मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगी ताकि एक अच्छी एंजल बनकर मैं इंसानों की मदद कर सकूँ। ये सब बोल सितारा ने अपने आप से वादा किया और वो स्कूल में अपना पैर रखती है। सितारा स्कूल की खूबसूरती को निहार रही थी तो स्कूल के सभी स्टूडेंट्स यानी एंजल्स सितारा की खूबसूरती को निहार रहे थे। सभी एंजल जो लड़के थे उनमें से एक बोला जो सभी इस वक्त अपने मन में सिर्फ एक ही बात सोच रहे थे कि वाओ, हमने आज तक इतनी सुंदर एंजल कभी नहीं देखी, ये तो सच में बहुत ही खूबसूरत है। ये कहते हुए उसने आहें भरी। जहां एक तरफ सभी लड़के सितारा को प्यार भरी नजरों से देख रहे थे तो वहीं दूसरी ओर लकड़ियां एंजल्स सितारा को जेलस होकर उस पर अपनी तीखी नजरें डाल रही थी। और सितारा जो उन दोनों से बेखबर अपनी ही धुन में उस स्कूल को एक्सप्लोर कर रही थी, उसने एक व्यक्ति से पूछा कि फर्स्ट ईयर की ट्रेनिंग कहाँ पर हो रही है, तो उस आदमी ने सितारा को रास्ता बताते हुए जवाब दिया और वो आदमी बताता है कि वो एक टीचर है जो उन्हें किसी भी जीवित वस्तु को अगर कुछ हो जाए तो वो उसे हिल यानी उसका इलाज करके उसे ठीक करना सिखाता है। सितारा को वो टीचर काफ़ी अच्छे लगे और उन्होंने जैसे उसको समझाया था, सितारा अपनी क्लास की तरफ बढ़ गई। सितारा ने अपनी क्लास में एंटर किया और जाकर सेकंड रो की फर्स्ट बेंच पर बैठ गई। उसने क्लास को भी देखा, स्कूल की तरह क्लास भी बहुत बड़ी और अच्छी थी और स्कूल के एंट्रेंस की तरह यहाँ भी सभी लड़के एंजल्स सितारा को ताड़ रहे थे और लड़कियां सितारा से जेलस हो रही थी।
अब भले ही ये एंजल्स ही क्यों ना हो, लेकिन अट्रैक्शन और जेलेसी तो सभी को होती है, फिर चाहे वो एंजल हो या डेविल या फिर ह्यूमन, सभी के अंदर ये फीलिंग तो होती ही है। लेकिन सभी ऐसे नहीं थे, उनमें से कुछ लड़कियां सितारा से जेलस नहीं थी, लेकिन वो सितारा से दोस्ती करना चाहती थी। ग्यारह। उधर दूसरी ओर योजक चिन्ह डेविल प्रिंस भी सोकर उठा और तैयार होकर अपने हॉस्टल रूम से निकाल गया डेविल स्कूल के लिए। डेविल स्कूल डेविल स्कूल के अंदर डेविल क्राउन प्रिंस अपने कुछ दोस्तों के साथ एक अलग ही एटीट्यूड में खड़ा बातें कर रहा था कि तभी उनके ग्रुप को कुछ स्टूडेंट जो कि लड़कियां थी उनकी आवाज़ सुनाई पड़ती है और जिस तरफ सभी स्टूडेंट्स देख रहे थे वो भी अपनी नज़रें उस तरफ मोड़ लेते हैं। जब उन्होंने देखा तो वो भी देखते रह गए। सामने स्कूल के एंट्रेंस पर एक बहुत ही हैंडसम लड़का ब्लैक आउटफिट में खड़ा था और उसका हाथ उसने बड़े स्टाइल से उसने अपनी पैंट की पॉकेट में डाल रखा था और एक हाथ से वो अपने बालों को बड़ी ही स्टाइल से पीछे की ओर सेट करते हुए स्कूल में एंटर कर रहा था। उसने ब्लैक कलर के ही शेड्स लगाए हुए थे जो उसकी खूबसूरत आंखों को ढक रहे थे। उस लड़के को देख सारी लड़कियां डेविल्स आहें भर रही थी और अपने मन में उसे पाने की प्रार्थना अपने डेविल गॉड से कर रही थी। और सभी लड़के डेविल्स वो आंखों में अंगारे लिए उस लड़के को देख रहे थे, क्योंकि उनके सामने डेविल वर्ल्ड का सबसे हैंडसम डेविल यानी कि डेविल प्रिंस खड़ा था। जी हाँ, आप सभी ने सही समझा, ये हमारे मोस्ट हैंडसम डेविल प्रिंस ही है। कोष्टक डेविल प्रिंस को देख डेविल क्राउन प्रिंस को काफी गुस्सा आ रहा था और फिर उसने नफरत से डेविल प्रिंस की तरफ देखा और हमारे डेविल प्रिंस उन सभी को इग्नोर करते हुए बड़े ही स्वैग के साथ एंट्री लेता है और क्राउन प्रिंस और उसके दोस्तों के ग्रुप के पास से होता हुआ उन्हें इग्नोर करते हुए अंदर चला जाता है। डेविल प्रिंस के वहां से जाने के बाद क्राउन प्रिंस के एक्सप्रेशन बहुत ही डार्क हो चुके थे। उसका चेहरा बिल्कुल काला पड़ चुका था, जिसे देख एक पल के लिए तो उसके सभी दोस्त भी डर गए। फिर उन्होंने उसे शांत करने के लिए वो उसे वहां से दूसरी जगह पर लेकर चले गए। डेविल प्रिंस अपनी क्लास में आ गया और एक सीट जो कि बाकी सभी सीटों से अलग और आलीशान थी, जिस पर बैठकर वो सारी क्लासेज आराम से बिना किसी परेशानी के बैठकर ले सकता था, वो जाकर उस पर किसी किंग की तरह बैठ गया। डेविल वर्ल्ड के सभी डेविल्स उसे यानी कि डेविल प्रिंस को जानते थे और किसी की भी हिम्मत उसे अपनी आंख उठाकर भी देखने की नहीं हो रही थी। डेविल प्रिंस आराम से अपनी सीट पर बैठकर अपनी क्लास शुरू होने का इंतजार कर रहा था। उसे किसी से भी कोई मतलब नहीं था और न ही उसे उसके बारे में कोई क्या सोचता है इससे फर्क पड़ता था। ग्यारह। लेकिन जहां पर सभी लड़के डेविल प्रिंस से डर रहे थे, वहीं सभी लड़कियां डेविल प्रिंस को अपनी खा जाने लस्ट वाली नजरों से देख रही थी। उन्हें डेविल प्रिंस का इतना हैंडसम होना और उस पर से उसका वो एटीट्यूड, हाय, वो चाहकर भी अपनी नजरें हटा नहीं पा रही थी। उनमें से एक लड़की ने कहा, वाओ, जितना सुना था कि डेविल प्रिंस डेविल वर्ल्ड के सबसे हैंडसम डेविल है, उतना कम था यार। ये तो सिर्फ डेविल वर्ल्ड के ही नहीं बल्कि मुझे ऐसा लगता है कि इस पूरे गैलेक्सी के मोस्ट हैंडसम मैन है। ये कहते वक्त उस लड़की का एक हाथ उसने बेंच पर रखा हुआ था और उस पर अपना चेहरा रखकर वो डेविल प्रिंस को अपनी प्यार भरी आंखों से निहार रही थी।
सिर्फ वो ही नहीं बल्कि कि सभी लड़कियों का भी यही हाल था। सारी लड़कियां डेविल डेविल प्रिंस से दोस्ती करना चाहती थी, लेकिन वो ऐसे ही सीधा सीधा उससे ऐसे दोस्ती के लिए पूछने से डरती थी, क्योंकि वो कोई आम डेविल नहीं था बल्कि एक प्रिंस था, इसलिए उन्होंने अपने आप को रोक लिया। लेकिन उन्होंने सोचा कि अब डेविल प्रिंस अपनी ट्रेनिंग के लिए रोज स्कूल आएगा तो उनके पास बहुत समय और मौके हैं डेविल प्रिंस से दोस्ती करने के, और एक बार दोस्ती हो गई तो फिर वो उसके करीब जाकर उसे अपने प्यार के जाल में फंसा कर वो भी रॉयल फैमिली का हिस्सा बन जाएंगी। और वैसे भी एक इतना handsome life partner with royal status, इसके लिए तो वो अपनी जी जान लगाकर कोशिश करने के लिए तैयार है। ये सारी बातें उन सभी डेविल गर्ल्स ने अपने मन में सोची और डेविल प्रिंस को इम्प्रेस करने के लिए अपना दिमाग लगाने लगी। फिर कुछ देर बाद टीचर क्लास में आते हैं और ये फर्स्ट ईयर की क्लास थी, इसीलिए वो सभी को एक फॉर्मल इंट्रोडक्शन देने के लिए कहते हैं। सभी स्टूडेंट्स अपनी बारी आने पर अपना अपना इंट्रोडक्शन देते हैं। अब बारी आती है डेविल प्रिंस की। आगे जानने के लिए पढ़ते रहे। Twenty seven eight twenty seven new friends, नए दोस्त। अब तक आपने पढ़ा सितारा एंजल स्कूल में इंटर करती है तो वो स्कूल को एक्सप्लोर करने में इतनी ज़्यादा खो जाती है कि उसे पता ही नहीं चलता कि सभी स्टूडेंट्स उसे ही आंखें फाड़ फाड़ कर देख रहे थे, और वही दूसरी ओर भी ऐसा ही हाल डेविल प्रिंस के साथ होता है। और दूसरी तरफ डेविल प्रिंस को अपनी नफरत भरी नज़रों से डेविल क्राउन प्रिंस देख रहा था। सितारा और डेविल प्रिंस सभी को इग्नोर करते हुए अपनी अपनी क्लास में चले जाते हैं, तो वहाँ का भी हाल स्कूल के एंट्रेंस जैसा ही होता है। अब आगे डेविल स्कूल में टीचर सभी स्टूडेंट्स को अपना अपना फॉर्मल इंट्रोडक्शन देने के लिए कहते हैं। सभी स्टूडेंट्स यानी कि डेविल बारी बारी से अपना नाम बताकर अपना इंट्रोडक्शन देते हैं। अब बारी आती है डेविल प्रिंस की। अपनी बारी आने पर वो डेविल प्रिंस अपनी सीट से खड़ा हो गया। उसे खड़ा होते देख सभी डेविल गर्ल्स एक्साइटेड हो गई उसकी आवाज़ सुनने के लिए। फिर डेविल प्रिंस ने कहा, हेलो एवरीवन, मैं अपना नाम नहीं बताना चाहता, इसलिए आप सभी मुझे प्रिंस कहकर ही बुला सकते हैं। ये कहकर डेविल प्रिंस अपनी सीट पर वापस बैठ गया। उसके इस जवाब से सभी हैरान थे और सारी डेविल गर्ल्स थोड़ी निराश, क्योंकि किसी भी डेविल वर्ल्ड के डेविल को डेविल प्रिंस का असली नाम नहीं पता था। सभी उन्हें डेविल प्रिंस कहकर ही बुलाते थे और उनसे डेविल प्रिंस उनका नाम पूछने की हिम्मत किसी में भी नहीं थी। आज इस फॉर्मल इंट्रोडक्शन के बहाने से सभी डेविल प्रिंस का असली नाम तीन जानना चाहते थे, लेकिन डेविल प्रिंस के नाम ना बताने पर कोई भी उन्हें फोर्स करने की हिम्मत नहीं कर सकता था। क्लास टीचर को भी डेविल प्रिंस के इस तरह के बर्ताव की उम्मीद नहीं थी, क्योंकि इसी स्कूल में उसका डेविल प्रिंस बड़ा भाई यानी डेविल क्राउन प्रिंस भी पढ़ता था, जो कि सभी टीचर्स का पसंदीदा फेवरेट स्टूडेंट था, जो कि अपने अच्छे बर्ताव के लिए जाना जाता था। और वही दूसरी तरफ उसी का छोटा भाई जो कि अपना नाम भी बताने में एटीट्यूड देखा रहा था। फिर टीचर ने अपने दिमाग से इस सारी बातों को झटका और सभी को पढ़ाना शुरू किया। डेविल प्रिंस पूरे कंसंट्रेशन ध्यान लगाकर के साथ अपनी ट्रेनिंग कर रहा था और क्लास के सभी लड़के भी अपनी पढ़ाई कर रहे थे, लेकिन सारी लड़कियां तो बस डेविल प्रिंस को देखते हुए ना जाने क्या क्या सपने देखने लगी।
और उधर दूसरी ओर एंजल स्कूल में सितारा अपनी क्लास में बैठी थी और डेविल स्कूल की तरह ही यहाँ पर भी टीचर ने सभी स्टूडेंट्स को अपना फॉर्मल इंट्रोडक्शन देने के लिए कहा था। सभी स्टूडेंट्स अपना अपना इंट्रो दे रहे थे। अब बारी थी सितारा की। सितारा अपनी सीट से उठी और उसने बहुत प्यार से सभी से कहा, हेलो एवरीवन, मेरा नाम सितारा है। उसका नाम सुन सभी लड़के जो काफी देर से सितारा का नाम जानना चाहते थे, उनकी खुशी का तो ठिकाना नहीं था। और सितारा ने एक प्यारी सी मुस्कान के साथ सभी को देखते हुए ये कहा था। टीचर को भी सितारा काफी अच्छी एंजल लगी और फिर बाकी एंजल्स का इंट्रो लिया गया। इंट्रोडक्शन के बाद टीचर ने उनकी क्लास स्टार्ट की। सितारा अपनी क्लास में पूरा ध्यान लगा रही थी। सभी स्टूडेंट्स भी ध्यान से अपनी क्लास अटेंड कर रहे थे, लेकिन बीच बीच में लड़के अपनी आंखों के कोनों से सितारा को देख रहे थे। दो क्लासेस के बाद सभी स्टूडेंट्स को ब्रेक दिया गया। सितारा भी क्लास से बाहर स्कूल को देखने के लिए चली गई। क्लास के बाहर निकलते वक्त दो लड़कियों ने सितारा को आवाज लगाई। किसी के द्वारा अपना नाम लिए जाने पर सितारा ने पीछे मुड़कर देखा, वहां पर दो लड़कियां खड़ी सितारा को ही देख रही थी और सितारा के उनको देखने पर उन्होंने सितारा के पास आकर कहा। लड़कियों ने सितारा से कहा, हाय सितारा। उन सितारा ने भी जवाब दिया, हेलो, वैसे I am sorry, लेकिन मुझे आप दोनों का नाम नहीं पता। सितारा ने थोड़ा एम्बर्स शर्मिंदा होते हुए कहा। सितारा की बात सुन उन दोनों लड़कियों ने मुस्कुरा कर कहा, कोई बात नहीं, तुम्हें इतना शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं है, हम ही अपना नाम बता देते हैं, कहकर उन दोनों ने सितारा को कंफर्टेबल फील करने की कोशिश की। ये और फिर उन दोनों में से एक ने कहा, मेरा नाम हवा है और ये मेरी दोस्त कृषा है। इवा ने अपना नाम बताने के बाद अपने साइड में खड़ी कृषा का इंट्रो देते हुए कहा। सितारा ने मुस्कुराते हुए उनसे हाथ मिलाया और फिर उन्होंने एक दूसरे से बातें की। तीनों में जल्दी ही काफ़ी अच्छी दोस्ती हो गई। फिर उन्होंने साथ में स्कूल को एक्सप्लोर किया। तीनों की ही बॉन्डिंग बहुत अच्छी थी। सितारा को उन दोनों के होते हुए अकेलापन महसूस नहीं हुआ। स्कूल ओवर होने के बाद तीनों मिलकर एक साथ हॉस्टल गए। इत्तेफाक से एवा और सितारा का रूम आसपास था, लेकिन कृषा का रूम उनसे अलग फ्लोर पर था। सभी अपने अपने हॉस्टल रूम जाकर आराम करने लगे, क्योंकि आज पहला दिन था और वो काफ़ी थक गई थी और उन्होंने आज स्कूल को एक्सप्लोर करने के चक्कर में रेस्ट भी नहीं किया था और उन लोगों के पास इस वक्त कोई मैजिकल पावर भी नहीं थी। वही दूसरी ओर डेविल स्कूल के पीछे वाले एरिया में डेविल क्राउन प्रिंस आंखों में अंगारे लिए बैठा था और उसके दोस्त उसे शांत करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उनकी किसी भी बात का असर उस पर बिल्कुल भी नहीं हो रहा था। फिर एक लड़के ने, जो कि क्राउन प्रिंस के दोस्तों में से ही एक था, वो बोला, हाँ हम जानते हैं कि तू अपने छोटे भाई से बहुत नफरत करता है, लेकिन प्लीज तू समझ, अगर तूने ऐसे ही बर्ताव रखा तो डेविल किंग तक ये सारी बातें पहुंच जाएंगी और वो तुझे कभी भी किंग नहीं बनने देंगे।
और छोटे डेविल प्रिंस को बना देंगे। उसने डेविल क्राउन प्रिंस को समझने के लिए कहा, लेकिन उस लड़के की बात सुनकर क्राउन प्रिंस की आंखों में खून उतर आया और उसने उस लड़के की गर्दन पकड़ ली और गुस्से में कहने लगा, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई उसको मेरा छोटा भाई बोलने की, और क्या कहा था तुमने किंग कि डेविल किंग मेरी जगह उसे किंग बना देंगे, ऐसा ना तो कभी हो सकता है और ना मैं कभी होने दूंगा, समझे तुम। ये बोलकर डेविल क्राउन प्रिंस ने उस लड़के की गर्दन छोड़ दी। ऐसे अचानक छोड़ने से वो लड़का जमीन पर गिर पड़ा और वो लंबी लंबी सांसें लेने लगा। उसके ऐसा करने से सभी दोस्त घबरा गए, लेकिन फिर भी उन्होंने उसे बहुत समझाया। उनकी बातों को समझकर डेविल क्राउन प्रिंस काफी हद तक शांत हो चुका था। सिर्फ और सिर्फ वो ही डेविल क्राउन प्रिंस ही जानता था कि उसने जैसे कैसे अपने आप को शांत किया था। फिर सभी शांति से अपनी अपनी क्लास में चले गए। वहीं फर्स्ट ईयर की क्लास में डेविल प्रिंस अपनी पढ़ाई करने में बिजी था कि एक काफ़ी सुंदर डेविल गर्ल चलती हुई डेविल प्रिंस के पास रुकी और उस लड़की ने कहा, हेलो, मेरा नाम माया है। उस लड़की ने काफ़ी कॉन्फिडेंट होकर कहा, क्योंकि वो भी काफ़ी सुंदर थी और इस क्लास की तो सबसे खूबसूरत लड़की थी वो। माया की बातों को सुनकर डेविल प्रिंस ने अपनी नज़रें उठाकर उस लड़की को देखा, लेकिन एक नज़र देखने के बाद ही उसने अपने अपनी नज़रें उस पर से हटा दी। इस पर वो लड़की फिर से कुछ बोलने को हुई, लेकिन डेविल प्रिंस उसे इग्नोर करते हुए अपनी स्टडीज करने लगा। अपने आप पर नाज करने वाली लड़की है माया। माया की ये इंसल्ट उससे से बर्दाश्त नहीं हो पा रही थी, लेकिन फिर भी माया उसने कहा, हेलो, क्या तुम्हें मेरा नाम सुनाई नहीं दिया क्या? उस लड़की के ऐसे दोबारा कहने पर डेविल प्रिंस अचानक से खड़ा हो गया और उसने कुछ कहा। ट्वेंटी एट अपमान। अब तक आपने पढ़ा एंजल स्कूल और डेविल स्कूल दोनों में ही सभी स्टूडेंट्स यानी एंजल्स और डेविल्स का एक फॉर्मल इंट्रोडक्शन हुआ। सितारा ने बड़े ही प्यार से अपना इंट्रो दिया, लेकिन डेविल प्रिंस ने साफ साफ मना कर दिया। क्लास ओवर हो जाने के बाद सितारा को दो लड़कियां मिलती है और फिर उन तीनों में जल्दी ही दोस्तों हो जाती है। डेविल स्कूल में डेविल प्रिंस के पास क्लास की सबसे सुंदर डेविल गर्ल आकर अपना इंट्रो डेविल प्रिंस को देती है। अब आगे डेविल स्कूल में माया की बात सुन डेविल प्रिंस अचानक खड़ा हो गया। डेविल प्रिंस के ऐसे अचानक खड़े होने से माया थोड़ा घबरा गई। डेविल प्रिंस ने उसे अपनी तीखी नजरों से घूरा और बिना कुछ कहे वो माया की साइड से होकर क्लास के बाहर चला गया। डेविल प्रिंस के ऐसे घूरने से माया बहुत डर गई थी, लेकिन उसके ऐसे उसे माया इग्नोर करने से माया को बहुत गुस्सा आ रहा था। और फिर अपने गुस्से से लाल चेहरे से उसने अपने आप में बड़बड़ाया, समझता क्या है अपने आप को, हाँ होगा डेविल प्रिंस, लेकिन इसने मुझे मतलब माया को इग्नोर किया, जिसके पीछे डेविल स्कूल के सारे लड़के पड़े हैं और मुझसे बात करने तक के लिए तरसते हैं, लेकिन तुमने मुझे इग्नोर किया, कोई बात नहीं, मुझे चैलेंजेस पसंद है, मैं भी देखती हूँ कि तुम कब तक मुझे इग्नोर कर सकोगे, एक ना एक दिन मैं तुम्हें पाकर ही रहूंगी, ये मेरा खुद से वादा है। ये सारी बातें माया ने अपने मन में कही और फिर उसके होंठों पर एक डेविल स्माइल तैर गई।
डेविल प्रिंस माया को इग्नोर करके क्लास से बाहर आ गया और वो जैसे ही ग्राउंड की तरफ बढ़ा तो उसे कुछ लड़कों ने घेर लिया। वो सभी उसे डेविल प्रिंस को एक शातिर मुस्कान के साथ देख रहे थे। डेविल प्रिंस का इस वक्त उन सभी से लड़ने या बहस करने का बिल्कुल भी मन नहीं था, इसलिए डेविल प्रिंस ने उनसे अलग होकर उन्हें साइड करके वहां से जाने की कोशिश की। लेकिन फिर उन लड़कों ने डेविल प्रिंस को पकड़ लिया और फिर वो उसे स्कूल के पीछे वाले एरिया में ले गए। डेविल प्रिंस ने ज़्यादा उनसे छूटने की कोशिश नहीं की और चुपचाप उनके साथ चला गया। वो सभी लड़के डेविल डेविल प्रिंस को लेकर एक सुनसान जगह पर आ गए, जहां पर उनके सिवाय अलावा और कोई भी दिखाई नहीं दे रहा था। वहां पर आकर उन्होंने डेविल प्रिंस को छोड़ दिया और थोड़ा दूर जाकर खड़े हो गए। डेविल प्रिंस ने उन सभी लड़कों को एक बार देखा और फिर उसने कहा, क्या मैं जान सकता हूँ कि तुम लोग मुझे यहाँ पर क्यों लेकर आए हो? उसकी डेविल प्रिंस की बात सुनकर एक लड़का जो ठीक डेविल प्रिंस के सामने उसकी तरफ पिठ किए हुए खड़ा था वो पलटा और उसने डेविल प्रिंस की तरफ अपनी गुस्से से लाल आंखों से उसे देखा। उस लड़के को देखकर डेविल प्रिंस ने कहा, ओह तो तुम हो, मैं भी यही सोच रहा था कि पता नहीं एक ही दिन में मेरा इस स्कूल में कौन सा नया दुश्मन आ गया। उसने डेविल प्रिंस ने उस लड़के की आंखों में आंखें डालकर कहा। डेविल प्रिंस का ऐसा रिएक्शन देखकर उस लड़के के एक्सप्रेशन बहुत सीरियस हो गए और फिर उसने डेविल प्रिंस के करीब आकर कहा, मैं जानता हूं कि तुम इस जगह पर सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद से आए हो। तुम नहीं चाहते कि मैं डेविल किंग बनूं, इसीलिए तुम यहाँ पर आए हो, क्योंकि तुम अच्छे से जानते हो कि मैं तुमसे कितनी नफरत करता हूँ और तुम्हारे साथ रहना तो दूर की बात है, मुझे तो तुम्हारी शक्ल देखने से भी नफरत है और तुम्हारी शक्ल देखने के बाद मेरा गुस्सा आपे से बाहर हो जाता है और मैं वो सब कर बैठता हूँ जो मुझे नहीं करना चाहिए, और जिस वजह से पापा डेविल किंग मुझसे नाराज हो जाते हैं और तुम इसी बात का फायदा उठाना चाहते हो कि तुम मुझे उकसा आओगे और मैं अपना आपा खोकर कुछ ऐसा कर दूंगा जिस कारण पापा मुझसे नाराज होकर मुझे डेविल किंग नहीं बनने देंगे और फिर तुम उस बात का फायदा उठाकर खुद ही डेविल किंग बन जाओगे। लेकिन याद रखना, मैं कोई आम डेविल नहीं हूँ, मैं डेविल क्राउन प्रिंस हूँ और मेरा किंग बनना तय है। डेविल क्राउन प्रिंस ने बिना रुके एक एक शब्द चबा चबा कर कहा। डेविल क्राउन प्रिंस की सभी बातों को सुनकर डेविल प्रिंस ने उसकी आंखों में आंखें डालकर कहा, देखो ना तो मुझे तुम में दिलचस्पी है और ना ही डेविल किंग बनने में, इसलिए अपने दिमाग से ये सारी बातें निकाल दो और तुम अपने काम, मेरा मतलब है कि अपनी ट्रेनिंग पर ध्यान दो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। डेविल प्रिंस के ऐसे जवाब देने से डेविल क्राउन प्रिंस का पारा चढ़ गया और फिर उसने कहा, वैसे भी तुम्हारे दिलचस्पी लेने या ना लेने से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि एक हाफ ब्लड हाफ ब्लड कभी भी डेविल किंग के सिंहासन पर नहीं बैठ सकता। डेविल क्राउन प्रिंस ने डेविल प्रिंस की इंसल्ट करते हुए कहा। ये सुन डेविल प्रिंस की आंखें जो अब तक शांत थी वो आग उगलने लगी और उसके एक्सप्रेशन बहुत डार्क हो चुके थे। वो गुस्से से तमतमाता हुआ आगे बढ़ा और जाकर सीधा अपने दोनों हाथों से डेविल क्राउन प्रिंस की गर्दन पकड़ ली।
उसने बहुत कसकर डेविल क्राउन प्रिंस की गर्दन पकड़ी थी, जिस कारण डेविल क्राउन प्रिंस की हालत खराब होने लगी। ये नज़ारा देख डेविल क्राउन प्रिंस के सभी दोस्त डर गए और अपने दोस्त यानी कि डेविल क्राउन प्रिंस को बचाने के लिए उसे डेविल प्रिंस की पकड़ से छुड़ाने की कोशिश करने लगे। लेकिन डेविल प्रिंस की पकड़ बहुत ज़्यादा मजबूत थी, जिस कारण वो उसकी पकड़ से अपने दोस्त को छुड़ाने में नाकामयाब हो रहे थे। लेकिन काफ़ी देर बाद उन सभी ने इन दोनों डेविल प्रिंस और डेविल क्राउन तीन प्रिंस को एक दूसरे से अलग किया। फिर भी वो दोनों एक दूसरे को अपनी अपनी एक दूसरे को ख़त्म कर देने वाली नज़रों से देख रहे थे। और उधर दूसरी तरफ एंजल स्कूल के हॉस्टल में एवा, कृषा और सितारा एक साथ सितारा के ही रूम में बैठी हुई थी। वो तीनों मिलकर बहुत सारी बातें कर रही थी। सितारा उन दोनों से बहुत ही कम वक्त में काफ़ी घुल मिल गई थी। वो खुश थी क्योंकि आज तक उसने कभी ना तो पहले इसके बाहर की दुनिया को देखा और ना ही उसके कोई दोस्त थे, बस अकेले में ही उसका बचपन बीत गया। एवा ने उन दोनों को एंजल स्कूल के बारे में और उसके रूल्स के बारे में बहुत सारी बातें की। सितारा ने भी उनसे बहुत सारी बातें की कि तभी बातें करते करते सितारा ने एवा से पूछा, वैसे एवा, एक बात पूछूं? वो एवा से सवाल पूछते हुए थोड़ा संकोच करती हैं। सितारा को ऐसे संकोच करते देख एवा ने उसके सितारा के हाथ पर हाथ रखकर उसे कंफर्टेबल फील करते हुए पूछा, क्या बात है, तुम जो भी पूछना चाहती हो मुझसे वे झिझक पूछ सकती हो, और वैसे भी हम दोस्त हैं और दोस्तों से झिझक कैसी? एवा की बात सुनकर सितारा ने उससे कहा, मैं तुमसे ये पूछना चाहती थी कि तुम्हें इस जगह के बारे में इतना सब कैसे पता, जैसे तुम ना जाने कब से यहाँ पर हो। ये कहते हुए सितारा ने एक स्वीट सी स्माइल एवा को पास की। एवा ने ये सुन कहा कि वो मेरी एक बड़ी बहन है जो मुझसे तीन साल बड़ी है और उसकी ट्रेनिंग खत्म हो चुकी है। वो अब एक एंजल बनकर ह्यूमन वर्ल्ड में अपना काम कर रही है। एवा ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, ह्यूमन वर्ल्ड में जाने से पहले मेरी बहन ने मुझे इस स्कूल और इसके हिस्सा और ह्यूमन वर्ल्ड वाले हिस्से के बारे में बताया था। एवा की बात सुनकर वो दोनों भी बहुत एक्साइटेड हो गई और फिर उन दोनों ने उससे बहुत सारे सवाल पूछे। आगे जानने के लिए पढ़ते रहे love of devil king only on pocket novel पर। और bye, see you soon. च ट्वेंटी नाइन डेविल प्रिंस का दर्द। अब तक आपने पढ़ा। माया को इग्नोर करके डेविल प्रिंस क्लास के बाहर जैसे ही आता है तो कुछ लड़के उस अपने साथ ज़बरदस्ती लेकर स्कूल के पीछे वाले हिस्से में लेकर जाते हैं और वहाँ उसके डेविल प्रिंस और डेविल क्राउन प्रिंस के बीच काफ़ी बहस होती है और devil crown prince devil prince को हाफ ब्लड कहकर उसकी इंसल्ट करता है, जिस वजह से डेविल प्रिंस का गुस्सा आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है, जिससे वो आपस में लड़ने लगते हैं। और उधर एंजल्स हॉस्टल में सितारा, एवा और कृषा आपस में बातें कर रही थी। अब आगे एवा सितारा को अपनी बहन के बारे में बताती है। फिर काफ़ी सारी बातें करते करते उन्हें काफ़ी समय हो गया था। फिर वो तीनों जल्द अपने अपने हॉस्टल रूम में जाकर सो जाते हैं।
वहीं दूसरी ओर डेविल स्कूल वाले हिस्से में डेविल क्राउन प्रिंस और डेविल प्रिंस दोनों को एक दूसरे से अलग करके डेविल क्राउन प्रिंस के दोस्त उस लेकर हॉस्टल चले गए और डेविल प्रिंस वहीं ग्राउंड में ही अपने घुटनों के बल बैठ गया। उसे रह रह कर डेविल क्राउन प्रिंस की उसे हाफ ब्लड कहने की बात उसके दिमाग में घूम रही थी। वो घंटों ऐसे ही वहां बैठा रहा, फिर उसे थोड़ा होश आया और वो अपने हॉस्टल की तरह बढ़ गया। इस वक्त उसकी मनोस्थिति क्या थी ये सिर्फ और सिर्फ वही जनता था। वो अपने हॉस्टल रूम में पहुंचा और फिर उसने अपने सामान में से एक रिंग जो कि बहुत सुंदर थी वो निकली और उसे देखते हुए वो कहने लगा, आज मुझे आपकी कमी बहुत सता रही है, अगर आज आप मेरे साथ मेरे पास होती तो मुझे इस वक्त अपने सीने से लगा लेती, आप क्यों मुझे छोड़कर चली गई, मैंने तो आपको कभी देखा भी नहीं, मेरे पास बस सिर्फ आपकी ये एक ही आखिरी निशानी है जिसे देखकर, जिसे छूकर मैं आपको महसूस कर पाता हूँ। ये कहते वक्त डेविल प्रिंस की आंखों में नमी थी और उसके चेहरे पर दर्द साफ साफ दिखाई दे रहा था। काफी देर ऐसे ही उस अंगूठी को अपने हाथों में लिए हुए ही डेविल प्रिंस जमीन पर ही बेड से अपनी पीठ लगाकर बैठे बैठे ही सो गया। नेक्स्ट मॉर्निंग सभी स्टूडेंट को ह्यूमन वर्ल्ड वाले हिस्से में लेकर जाया गया और इत्तेफाक से एंजल स्कूल वाले भी अपने स्टूडेंट को लेकर ह्यूमन वर्ल्ड में आए थे। ह्यूमन वर्ल्ड वाला हिस्सा और ना ह्यूमन वर्ल्ड वाला हिस्सा बिल्कुल धरती का हूबहू नकल था, यानी कि जेरोक्स कॉपी, लेकिन इसमें एक बात अलग थी कि यहाँ ना तो इंसान थे ही इंसानों की दुनिया की तरह प्रदूषण पॉल्यूशन, क्योंकि इंसान तो थे ही नहीं तो पॉल्यूशन को फैलाता, इसी वजह से ये हिस्सा बाकी दोनों हिस्सों से अलग भी था और सुंदर भी। सभी स्टूडेंट को था पर धरती कैसी होती है ये देखने के लिए लाया गया था ताकि वो इस जगह को एक्सप्लोर कर सके। सभी स्टूडेंट, चाहे वो एंजल हो या फिर डेविल, सभी बहुत एक्साइटेड थे। सबसे पहले उन्हें नेचुरल एनवायरनमेंट में लेकर जाया गया। एंजल स्कूल वाले अपने स्टूडेंट्स को एक झील के पास लेकर गए और वहीं दूसरी ओर डेविल स्कूल वाले अपने स्टूडेंट्स को जंगल के हिस्से में लेकर गए। झील वाले हिस्से में सभी स्टूडेंट्स झील देखने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे क्योंकि एंजल्स वर्ल्ड में झील तो थी ही नहीं, इसलिए झील कैसी होती है उन्हें पता ही नहीं था। एक बहुत बड़े एरिया में एक ढलान लिए गहरी जमीन जिसके अंदर नीले रंग का पानी जो कि एकदम साफ और शुद्ध था वो भरा हुआ था और उसके चारों तरफ बहुत ही सुंदर हरे भरे पेड़ पौधे थे जो कि उस जगह की खूबसूरती को और भी बढ़ा रहे थे और उस पानी में कुछ अनोखे जीव तैर रहे थे। ये नज़ारा जितना सुंदर था उतना ही सभी एंजल्स के लिए हैरान करने वाला था क्योंकि उन्होंने इससे पहले इतना अनोखा दृश्य नहीं देखा था। वो किसी छोटे बच्चे की तरह यहाँ से वह वहाँ एक्साइटेड होकर घूम रहे थे। सभी टीचर्स जो उनके साथ यहाँ पर आए थे उन्होंने सभी को इस जगह को अच्छे से एक्सप्लोर करने के लिए बोल दिया और कुछ जरूरी बेटे बताकर वो उन सभी को दूर से ही एग्जाम करने लगे ताकि सभी स्टूडेंट्स आराम से सभी चीज़ों को देख सके। जंगल वाले हिस्से में सभी डेविल स्कूल के स्टूडेंट्स को ह्यूमन वर्ल्ड के जंगल वाले हिस्से में उन्हें एक टास्क के लिए लेकर आया गया था जिसके उन्हें अंक यानी कि नंबर दिए जाए गए।
इन सभी को यहाँ पर घूमने के लिए नहीं, बल्कि एक परीक्षा के लिए लाया गया था। तो टास्क ये था कि सभी स्टूडेंट्स को जो कि फर्स्ट ईयर के थी उन्हें तीन राउंड पूरी करने हैं और लास्ट में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ को उन्हें ढूंढ के निकालना है। इस टास्क के लिए उन्हें तीन दिनों के लिए यही इसी जंगल में रहना पड़ेगा और चौथे दिन सभी को उनकी परफॉर्मेंस के हिसाब से अंक यानी नंबर दिए जाए गए। पहले दिन सभी को एक साफ से मैदानी इलाके में टेंट करने के लिए कहा गया जो कि उन्हें सिर्फ और सिर्फ दस सेकंड में लगाना था। ये पहली परीक्षा थी। सभी ने परीक्षा स्टार्ट हो या ही अपने अपने टेंट लगाने लगे और 10 सेकंड बाद सभी को रोक दिया गया। फिर टीचर्स ने सभी के टेंट चेक किए और उन्हें अंक दिए गए। और फिर जिन स्टूडेंट ने समय से अपना काम पूरा नहीं किया था उन्हें अलग कर दिया गया। पहले दिन की परीक्षा पूरी हुई। डेविल स्टूडेंट्स में से कुछ स्टूडेंट्स आपस में बातें करने लगे। उनमें से एक ने कहा, वैसे ये परीक्षा इतनी भी मुश्किल नहीं थी। मैंने सुना है कि इंसानों में भी इसी तरह टेंट लगाकर जंगलों में रहा जाता है और उसे आ, आ, शायद हाँ याद आया कंपिंग कहते हैं। उस लड़की ने काफी सोचकर याद करते हुए कहा। उसकी बात सुनकर दूसरी लड़की को कि उनके पास ही खड़ी थी वो बोली, हाँ मुझे भी ये परीक्षा कुछ खास नहीं लगी, ये तो कितनी आसान थी, अगर ऐसी ही परीक्षा आती रही तो फिर उन्हें तो मैं ऐसे चुटकियों में कर लेंगी। उस लड़की ने अपने हाथ से चुटकी बजाते हुए कहा। इसी तरह कुछ और स्टूडेंट्स भी इसी तरह की बातें कर रहे थे, जिसे वहीं से गुजर रहे एक टीचर ने सुन लिया और फिर वो जाकर सभी स्टूडेंट्स के सामने खड़े हो गए। टीचर्स ने सभी स्टूडेंट से कहा कि आज की परीक्षा बहुत आसान थी क्योंकि ये आप सभी का स्कूल का पहला सप्ताह है और पहली परीक्षा, इसीलिए ये बहुत आसान थी, लेकिन आप सभी को ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अगली परीक्षा इससे सौ गुना ज़्यादा मुश्किल होगी। एक टीचर ने सभी स्टूडेंट्स के सामने खड़े होकर अपनी स्ट्रिक्ट आवाज़ में कहा। सभी स्टूडेंट्स जो आज की इस आसान परीक्षा से खुश थे, अब उन्हें कल की परीक्षा में क्या होने वाला है इस बात की चिंता सता रही थी। अब शाम हो चुकी थी। सभी डेविल स्कूल के स्टूडेंट्स ने टेंट के पास ही आग जलाए और वो अपने इस कैंपिंग ट्रिप को एंजॉय करने लगे, क्योंकि उन्होंने ये सारी चीज़ें ह्यूमन करते हैं ये बात उन्हें पता चली थी तो वो भी इसे एक बार ट्राई करना चाहते थे। उधर दूसरी ओर झील के किनारे सभी स्टूडेंट्स ने पूरी झील को अच्छे से एक्सप्लोर किया और वहाँ के नज़रों को एंजॉय भी किया। सभी स्टूडेंट्स अपना अपना ग्रुप बनाकर सारी जगहों पर घूम रहे थे। उन्होंने झील में तैरती हुई मछलियों को देखा और आसमान में उड़ते हुए सुंदर पक्षियों को भी देखा। इस दुनिया में इंसानों को छोड़कर बाकी सभी जीव जंतु यहाँ पर थे और यही नहीं बल्कि धरती पर जिन जीव जंतुओं की प्रजातियां खत्म हो चुकी थी वे सभी भी यहाँ इस दुनिया में मौजूद थे। उस झील के आसपास घूमते हुए सभी स्टूडेंट्स आपस में बातें कर रहे थे, जिनमें हमारी सितारा और उसकी दोस्त इवा और कृषा भी शामिल थी। सितारा उस झील की सुंदरता में ही खो गई और इसे ही उस खूबसूरत नज़ारे को देखे जा रही थी कि उसके पास बैठी कृषा ने उसे थोड़ा सा हिलाकर उसे, सितारा को अपनी सोच से बाहर निकला। सितारा भी अपने होश में आ गई और उसने कहा, क्या सच में इंसानों की दुनिया इतनी ही सुंदर है जिसका प्रतिरूप मैं इस वक्त देख रही हूँ? सच में हमारी दुनिया से कितना अलग है, कितना प्यारा नज़ारा है था का और कितने प्यारे जीव है यहाँ पर।
सितारा ने इवा और कृषा से अपने इस अनोखे अनुभव को साझा शेयर किया। आगे जानने के लिए पढ़ते रहे। थर्टी एट तीस घातक वार। अब तक आपने पढ़ा। एंजल स्कूल वाले और डेविल स्कूल वाले दोनों ही अपने अपने स्टूडेंट्स को ह्यूमन वर्ल्ड वाले हिस्से में लेकर आते हैं, जहां एक तरफ एंजल स्कूल वाले अपने स्टूडेंट्स को धरती कैसे होती है ये देखने के लिए लेकर आए थे, तो वहीं दूसरी ओर डेविल स्कूल वाले अपने स्टूडेंट्स को जंगल वाले हिस्से में कुछ टास्क करवाने के लिए यहाँ लेकर आए थे। अब आगे सितारा ने कहा, क्या सच में इंसानों की दुनिया इतनी ही सुंदर होती है जैसा कि हम इस वक्त इस दुनिया में देख रहे हैं? सितारा की बातों को सुनकर एवा ने कहा, वैसे अगर इस दुनिया को वाकई में धरती का बिल्कुल हूबहू नकल करके बनाया गया है तो फिर तो सच में इंसानों की दुनिया बहुत अलग और खूबसूरत है। एवा ने भी इस जगह की खूबसूरती को निहारते हुए कहा। उन दोनों की बातों को सुनकर कृषा ने कहा, वैसे इस बात का पता तो हमें तब चलेगा जब हम यहाँ से अपनी ट्रेनिंग पूरी करके एक कंप्लीट एंजल बनकर ह्यूमन वर्ल्ड यानी कि धरती पर जाएंगे। उन तीनों ने ऐसे ही उस झील की नजरें लेते हुए बहुत सारी बातें की। शाम होने से पहले एंजल स्कूल के सभी टीचर्स जो उनके साथ यहाँ पर आए थे, वो सभी एंजल स्कूल के स्टूडेंट्स को लेकर वापस एंजल स्कूल वाले हिस्से में लेकर चले गए, क्योंकि रात को उन्हें वहां पर रुकना सही नहीं लगा। सभी स्टूडेंट्स रात के समय तक अपने हॉस्टल पहुंच गए थे। नेक्स्ट मॉर्निंग, ह्यूमन वर्ल्ड वाला हिस्सा, सभी डेविल स्कूल के स्टूडेंट्स को सुबह जल्दी ही उठा दिया गया। आज उन्हें एक नहीं बल्कि दो टास्क करने थे। पहला टास्क सुबह के वक्त किया जाना था। पहला टास्क, सुनहरे ज्वालामुखी के अंदर से ज्वालामुखी पत्थर निकाल कर लेकर आना, और वो भी सिर्फ दो घंटों में। ये टास्क सुनकर सभी स्टूडेंट्स थोड़ा डर गए, क्योंकि उन्होंने सुना था कि सुनहरा ज्वालामुखी हमेशा सक्रिय रहने वाले ज्वालामुखी में से एक है और वो यहाँ से तकरीबन एक घंटा और तीस मिनट की दूरी पर है, तो आने और जाने में ही तीन घंटे बीत जाएंगे और उस ज्वालामुखी के अंदर से उस पत्थर को लाना भी है जिसमें भी समय जाने वाला है, तो समय से इस टास्क को पूरा करना तो वाकई में बहुत मुश्किल होने वाला है। ये सारी बातें सभी स्टूडेंट्स टेबल सोच रहे थे। उन्हें अपनी कल की बातों पर अब गुस्सा आ रहा था कि क्यों उन्होंने कल के टास्क को इज्जत कहा, तो अब भुगतो करो टास्क कंप्लीट, जो लगता तो नहीं है कि कंप्लीट होने वाला है। फिर कुछ देर बाद टास्क शुरू होता है। सभी स्टूडेंट्स पूरी जान लगा कर दौड़ते हैं ज्वालामुखी की ओर आए। पूर्ण विराम। उधर दूसरी ओर डेविल स्कूल वाले हिस्से में डेविल क्राउन प्रिंस और उसके दोस्त अपनी क्लासेस लेने के बाद पीछे वाले हिस्से में बैठे थे और कुछ चर्चा कर रहे थे। डैनी, डेविल क्राउन प्रिंस का सबसे खास दोस्त, बोला, वैसे तुम सभी को पता है कि सभी स्टूडेंट्स जो कि फर्स्ट ईयर के हैं उन्हें परीक्षा के लिए ह्यूमन वर्ल्ड वाले हिस्से में लेकर जाया गया है। ये सब उसने डेविल क्राउन प्रिंस को एक इशारा देते हुए कहा और उसका इशारा समझकर डेविल क्राउन प्रिंस ने उसे एक डेविल स्माइल दी और फिर उन सभी ने एक सीक्रेट प्लान बनाया और वो सभी ह्यूमन वर्ल्ड वाले हिस्से में जाने के लिए निकल गए। कुछ देर बाद वे सभी उस जगह तक पहुंच गए जहां पर सभी डेविल स्कूल के स्टूडेंट्स मौजूद थे।
जंगल में ह्यूमन वर्ल्ड पहला टास्क पूरा हो चुका था और बस सात स्टूडेंट्स को छोड़कर सभी इस टास्क में फेल हो चुके थे। सभी स्टूडेंट्स बहुत थक चुके थे, इसलिए उन्हें आराम करने को कह दिया गया था। उन सात स्टूडेंट्स जो कि अपने टास्क में पास हुए थे, उनमें से एक डेविल प्रिंस भी था और उसकी परफॉर्मेंस सबसे अच्छी थी और ये सब वहाँ से कुछ दूरी पर खड़े डेविल क्राउन प्रिंस और उसके दोस्तों ने भी देख और सुन लिया था। वो डेविल क्राउन प्रिंस ऐसे डेविल प्रिंस को सभी टास्क में जीतते हुए नहीं देख सकता था। उसने अपने दोस्तों को अपना अपना काम बताया और फिर अपने आगे के कामों में लग गया। सभी डेविल क्राउन प्रिंस के दोस्तों ने कम वक्त में बहुत अच्छा इंतजाम कर रखा था, क्योंकि उन्होंने पता लगा लिया था कि अगला टास्क कहाँ और कैसे और क्या रहने वाला है। थोड़ी देर बाद सभी स्टूडेंट को एक साथ बुलाया गया और उन्हें नेक्स्ट टास्क के बारे में बताया गया। अगला टास्क ये था कि उन सातों विद्यार्थी स्टूडेंट्स यों को एक झील ढूंढनी है और उसमें से उन्हें एक सिप निकालनी है जिसमें बहुमूल्य मोती निकालना है। ये उनका तीसरा और आखिरी टास्क है। तीसरी परीक्षा में टाइम लिमिट नहीं थी, जिस वजह से सभी स्टूडेंट्स आराम से सही से अपना काम कर सके। परीक्षा शुरू होती है और सभी झील की ओर भागते हैं। सभी पहुंचते हैं झील के किनारे। उस जंगल में बहुत सारी झील थी और उन सभी में उस एक मोती को लाना बड़ा मुश्किल पड़ रहा है। सभी स्टूडेंट्स अब इधर एक दूसरे को देख रहे थे और फिर वे सारी बातें सोचकर सभी स्टूडेंट्स अपने दिमाग से ये सारी बातें झटक कर अपनी परीक्षा में फोकस करने लगे। परीक्षा शुरू होती है। तीन घंटे बाद शाम काफ़ी हो चुकी थी। डेविल प्रिंस एक बहुत सुंदर झील के किनारे पर खड़ा था और उस झील को ही देख रहा था कि तभी पीछे से किसी ने एक बड़े से पत्थर से डेविल प्रिंस पर एक घातक वार किया किया था। पीछे से उसकी हालत काफ़ी खराब हो गई और वो सीधा उस झील में जा गिरा। डेविल प्रिंस पर इस तरह पीछे से अचानक हुए हमले का उसे पता नहीं था, जिस वजह से वो ज़्यादा वक्त ये रहकर समझ नहीं पाया और वो बेहोश होकर झील में ही जाकर गिर गया। इस नज़ारे से उस हमलावर के साथी काफ़ी डर गए, क्योंकि उनका मकसद तो सिर्फ डेविल प्रिंस के टास्क में टांग अड़ाकर उसका रिकॉर्ड खराब करना था और वो वहां खड़े बहुत डर गए कि अचानक उन्हें किसी के कदमों की आवाज़ सुनाई दी, जिसे सुनकर उनका जी मुंह को आ गया और वो उसे ऐसे ही झील में डूबता हुआ छोड़कर चले गए। अब ये लोग कौन थे? फ्लैशबैक। कुछ घंटे पहले जब क्राउन प्रिंस और उसके दोस्त कैंपिंग वाली जगह पहुंचे तो टीचर उन्हें नेक्स्ट टास्क के बारे में बता रहा था और वहां जाकर उन्होंने सारी बात सुन ली और परीक्षा शुरू होने के बाद साय की तरह उन्होंने डेविल प्रिंस का पूछा भी कर लिया। डेविल प्रिंस का पीछा करते करते वो झील के एकदम पास आ गए। पूरे रास्ते डेविल प्रिंस को किसी का उसका पीछा करने का शक हो रहा था, फिर भी वो चलता रहा और बीच बीच में उसने पीछे मुड़कर देखा भी, लेकिन उसके पीछे मुड़ते ही उसे कोई भी नहीं दिखा। ऐसा काफी बार हुआ, लेकिन अचानक से डेविल क्राउन प्रिंस को उस जगह के रास्ते में कुछ पत्थर पड़े हुए दिखाई पड़ रहे थे। डेविल क्राउन प्रिंस तो कब से उसे डेविल प्रिंस को अपने रास्ते से हटाना चाहता था, लेकिन कभी मौका ही नहीं मिला उसे। उसने अपने अंदर के शैतान को जगा लिया था और फिर उसने एक सुनसान जगह देखी, लेकिन उसे अभी भी बेचैनी ही हो रही थी।
डेविल क्राउन प्रिंस ने उन पत्थरों में से एक बड़ा सा पत्थर उठा लिया और उसे डेविल प्रिंस की ओर मारने के लिए बढ़ाया, लेकिन डेविल प्रिंस ने अनजाने में अपनी गर्दन साइड कर ली जो किसी दूर खड़े किसी चीज को जा लगा। ऐसे ही डेविल क्राउन प्रिंस ने काफ़ी सारी कोशिश की, फिर आखिरकार बहुत कोशिश करने के बाद एक बार जब डेविल प्रिंस आकर रुक गया तो तब आकर डेविल क्राउन प्रिंस ने पीछे तीन से डेविल प्रिंस के सिर पर काफ़ी डर से वार कर दिया था और वो अपने आप को इस अचानक किए गए हमले से बचा नहीं पाया। फ्लैशबैक एंड वो सभी डर के वहां से भाग गए कि तभी एक लड़की उस झील की तरफ आती है। वो अपने कदम धीरे धीरे झील की तरफ बढ़ा रही थी और जैसे ही वो झील के किनारे पर पहुंची, आगे जानने के लिए पढ़ते रहे। LOVE OF DEVIL KING of bye see you soon. Please like, share and comments please, and please novel को रिव्यू जरूर देना प्लीज प्लीज। एंड आप सभी को आज का चैप्टर कैसा लगा प्लीज जरूर बताना।